हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम सेका और उसके सभी दोस्तों को स्कूल में देखते हैं, जहां अचानक से सेका एमयू से कहता है कि मैं चाहता हूं कि तुम मेरी फैमिली से मिलो। और यह सुनकर एमयू एकदम हैरानी से पूछती है कि क्या तुम मुझे प्रपोज कर रहे हो, जिस पर सेका कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, दरअसल मुझे एक लेटर मिला था जिसमें मुझे घर पर बुलाया है और मेरी फैमिली तुमसे मिलना चाहती है क्योंकि तुम सभी एलिमेंट्स को यूज कर सकती हो, इसीलिए क्या तुम मेरे साथ चलोगी, जिस पर एमयू हाँ बोल देती है। इसके बाद सेका मेबेल को भी चलने के लिए इनवाइट करता है, मेबेल भी हाँ बोल देती है। अगले सीन में सब लोग सेका के घर पहुंचते हैं जहां लुफत उनका welcome करता है। इसके बाद सेका एमयू और मेबेल का इंट्रोडक्शन देता है और लुफत भी उन्हें ग्रीट करता है। तभी वहां पर ग्रे आकर काफी जोर से सेका को बुलाता है और कहता है कि मैं इस दिन का काफी दिनों से वेट कर रहा था। सेका मन में कहता है कि ये बिल्कुल भी नहीं बदला, जिस पर सेका इस बात को इग्नोर करते हुए उसे हेलो कहता है और पूछता है कि आर्मी में सब कुछ कैसा चल रहा है। ग्रे कहता है कि सब कुछ काफी बढ़िया चल रहा है और मैंने सोचा नहीं था कि ये मेरे लिए इतना सही रहेगा और मैं तो तुम्हें thanks बोलता हूँ क्योंकि तुम्हारी वजह से मुझे ये मौका मिला। हाँ, लेकिन मैं वो दिन नहीं भूला जब तुमने मेरा मजाक उड़ाया था। इतना बोलने के बाद ग्रे सेका को लड़ने के लिए चुनौती देता है। ये कभी नहीं बदलेगा, लड़ाई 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 बस लड़ाई। लेकिन तभी एमयू बीच में आ जाती है और ग्रे से कहती है कि सेका को छोड़ो और मेरे साथ लड़ो। तो सेका भी कहता है कि हाँ हाँ, एमयू मेरे से अच्छा स्वॉर्ड चलाती है और इसीलिए अगर तुमने उसे हरा दिया तो मैं तुम्हारी चुनौती एक्सेप्ट कर लूंगा। ग्रे इसके लिए मान जाता है और लड़ने के लिए तैयार होता है। तो वही सेका मन में सोचता है कि एमयू तो उसे आराम से हरा देगी क्योंकि वो होने वाली हीरो जो है। आगे जब मैच स्टार्ट होता है तो एमयू ग्रे पर भारी पड़ रही थी और ग्रे को नीचे गिराने वाली थी कि ग्रे मैजिक यूज करने का नाटक करता है, जिससे एमयू हमला रोक देती है और फिर इसी मौके का फायदा उठाकर ग्रे अटैक करते हुए एमयू की स्वॉर्ड दूर फेंक देता है, जिससे वो ये मैच जीत जाता है। एमयू कहती है कि ये गलत है, तुमने चीटिंग की है। तो ग्रे बोलता है everything is fair in love and war my babe. आगे ग्रे फिर सेका से बोलता है कि जैसा तुमने बोला था अब तुम्हें मेरे साथ लड़ना होगा, और वैसे मैंने सुना था कि तुम आर्ट्स ऑफ टूर्नामेंट में विनर बने थे, तो अब तुम मेरे साथ फाइट करो। और फिर सेका भी इसके लिए मान जाता है कि ये सुनने वाला तो है नहीं, चलो लड़ ही लेते हैं। मगर तभी वहां पर एक लड़की आती है और कहती है कि लगता है कि ये मैच बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और उस लड़की को देखकर ग्रे कहता है कि आप यहाँ क्या कर रही हो प्रिंसेस, मैंने आपको कहीं भी अकेले जाने से मना किया था ना। जिस पर वो लड़की कहती है कि मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था क्योंकि सब लोग मुझे छोड़कर चले गए थे।
या शायद मैं उन्हें छोड़कर चली आई। आगे प्रिंसेस ग्रे से कहती है कि मेरी बात छोड़ो, तुम्हें अपनी फाइट शुरू करनी चाहिए। भले ही इस फाइट से तुम्हें कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन तुम्हारे लिए ज़रूरी है, है ना? जिस पर ग्रे कहता है कि क्या आपका मतलब मैं हारने वाला हूँ? तो प्रिंसेस कहती है कि मैं इतनी बुरी भी नहीं हूँ कि मैच का रिजल्ट बता दूँ, हाँ लेकिन हार में भी कोई शर्माने वाली बात नहीं है। ये सुनने के बाद ग्रे लड़ने से मना कर देता है और प्रिंसेस के पास जाता है। फिर वो सबको प्रिंसेस का इंट्रोडक्शन देता है कि यह इंपेरियल प्रिंसेस फियोना है, जिसे सुनकर एमयू, मेबेल और यीफा शौक हो जाते हैं क्योंकि वो होली प्रिंसेस होती है। यहाँ पर सेका मन में सोचता है कि मेरा इतना खतरनाक भाई प्रिंसेस के सामने एकदम अच्छे से पेश आ रहा है और उसकी सारी बातें भी मान रहा है। वो क्या है ना कि लड़कियों के सामने अच्छे अच्छे सीधे हो जाते हैं। जिसके बाद सब लोग गप्पे लड़ाने के लिए साथ में बैठते हैं, जहां एमयू सेका से पूछती है कि होली प्रिंसेस तुम्हारे घर में क्या कर रही है, जिस पर प्रिंसेस खुद एमयू को जवाब देती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती थी क्योंकि मैंने तुम्हारे टैलेंट के बारे में सुना था। ना सिर्फ तुम सभी एलिमेंट्स को यूज कर सकती हो बल्कि तुम स्वॉर्ड चलाने में भी माहिर हो। ये सुनने के बाद एमयू से थैंक्स बोलती है, फिर प्रिंसेस सेका को थैंक्स बोलती है और कहती है कि ऐसे अचानक से मेरी रिक्वेस्ट पूरी करने के लिए थैंक यू सो मच। जिस पर सेका कहता है कि यह तो मेरा फर्ज था प्रिंसेस, और अगर आपकी और भी कोई रिक्वेस्ट हो तो मुझे बता सकती हो। जिस पर प्रिंसेस थोड़ा शर्मा कर, थोड़ा मुस्कुरा कर कहती है कि मैं यहाँ कुछ और दिन रहने वाली हूँ, तो क्या तब तक तुम मेरे साथ रहोगे? जिस पर सेका हाँ बोल देता है और गधड़े को समझ में नहीं आता है कि प्रिंसेस उसे थोड़ी थोड़ी लाइन मार रही है। तो वहीं रात को सब लोग मिलकर डिनर कर रहे थे, जहां प्रिंसेस कहती है कि अगर मुझे फिर से जन्म लेने का मौका मिला तो मैं एक स्ट्रॉन्ग ड्रैगन बनना चाहूंगी। जिस पर सेका कहता है कि अच्छा, लेकिन ड्रैगन्स की भी अपनी मुसीबतें होती हैं। प्रिंसेस कहती है कि तो क्या तुम ड्रैगन से कभी मिले हो? जिस पर सेका कहता है कि हाँ, पिछले समर में ही मैं और यीफा इन्वेस्टिगेशन के लिए ऑस्ट्रेलिया गए थे और वहाँ हम ड्रैगन के काफी अच्छे दोस्त भी बन गए थे। उसने तो हमें अपनी पीठ पर बिठाकर राइड भी करने दिया था। ये सुनकर प्रिंसेस इम्प्रेस हो जाती है और उनकी तारीफ करने लगती है। और इसी बीच सेका के डैड सेका को देखकर एक पुरानी बात याद करते हैं, जहां डैड यीफा के डैड से पूछते हैं कि क्या तुम अब भी नाराज हो कि मैंने यीफा को मैजिक एकेडमी में भेजा? जिस पर वो जवाब देते हैं कि मैं उस बात के लिए नाराज नहीं हूँ, मुझे तो इस बात का दुख है कि आपने मेरी बेटी को उस बच्चे के साथ भेजा। तो डैड उसे कहते हैं कि ऐसा मत बोलो, सेका एकेडमी में काफी अच्छा कर रहा है और उसे अभी तक कोई मुसीबत नहीं बनाई है और मेरा मानना है कि सेका एक काफी अच्छा लड़का है। आगे डैड अपनी पुरानी यादों से बाहर निकलकर सेका की तारीफ करते हैं और कहते हैं कि तुमने ऑस्ट्रेलिया में काफी अच्छा काम किया है, जिस पर सेका भी उन्हें थैंक्स बोलता है। आगे डैड उससे पूछते हैं कि क्या एकेडमी तुम्हारे लिए अभी भी एक अच्छी जगह है, जिस पर सेका हाँ में जवाब देता है कि हाँ, वो अभी भी मेरे लिए अच्छी जगह है। आगे सेका की मदर कहती है कि तुम्हें हमें लेटर लिखते रहना चाहिए। और ये सुनकर सेका इमोशनली हैरान हो जाता है, क्योंकि उसकी मोम तो हमेशा उसे इग्नोर ही करती रहती थी। इसके बाद जब सेका देर रात को अपने रूम में बैठा हुआ था, तब एमयू उसके रूम में आ जाती है। तो सेका उससे कहता है कि तुम्हें इतनी रात को लड़के के कमरे में नहीं आना चाहिए, जिस पर एमयू कहती है कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, तुमने तो मुझे पहले ही बिना कपड़ों के देख रखा है। तो सेका कहता है कि वो तो बस मजबूरी थी कर्स मार्क को ढूँढने के लिए, जिस पर एमयू कहती है कि हाँ हाँ मुझे पता है, मैं तो बस मजाक कर रही थी। आगे सेका उससे पूछता है कि तुम अभी किस लिए आई हो, जिस पर एमयू कहती है कि कुछ नहीं, मुझे बस थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए थोड़ा घूम रही हूँ। फिर एमयू सेका से पूछती है कि क्या तुमने डिसाइड कर लिया है कि ग्रेजुएशन के बाद तुम क्या करोगे? मैं तो फिर से एडवेंचरर बनने वाली हूँ और शायद मेरे लिए यही सबसे बेस्ट रहेगा। जिस पर सेका उसे टीज करते हुए कहता है कि हाँ, मैं भी एडवेंचरर बन के उन्हीं डंजन्स में वापस जाना चाहूंगा जहां तुमने कपड़े खोले थे। तो एमयू उसे कहती है बदतमीज। <laughs> जिस पर सेका कहता है कि ये मजाक छोड़ो, लेकिन हमने वहां पर एक प्रोमिस किया था कि हम साथ में एडवेंचर करेंगे, तो मैं भी एडवेंचरर ही बनूंगा, ठीक है। यह सुनकर एमयू खुश हो जाती है और सेका को गुड नाइट बोलकर वहां से चली जाती है। अगले दिन सेका प्रिंसेस और अपने फ्रेंड्स के साथ शहर घूमने जाते हैं। वो प्रिंसेस को शहर घुमा रहा था, तभी प्रिंसेस सेका का हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि इतनी भीड़ में हाथ पकड़कर चलना अच्छा रहेगा, लेकिन वहां पर खड़े सब लोग ना उन्हें घूर रहे थे। तो प्रिंसेस वहां एक कॉमनर लड़की और लड़के जो एक दूसरे के काफी करीब थे, उन्हें देखकर सोचती है कि अगर मैं उस लड़की की तरह दिखती तो शायद लोग मुझे नहीं घूरते। आगे वो उसके पास खड़े लड़के को देखकर कहती है कि काश कोई लड़का मेरे भी इतना क्लोज होता। सेका कहता है कि कहानियों में कहते हैं कि जब कोई किसी को बचाता है तो वो दोनों आपस में बहुत क्लोज आ जाते हैं, जिस पर एमयू भी कहती है कि हाँ, एडवेंचरर के बीच भी ऐसी काफी कहानियां हैं, जब कोई किसी को मॉन्स्टर से बचाता है तो वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। आगे प्रिंसेस सेका की तरफ देखकर कहती है कि मेरा भी यही सपना है कि कोई मुझे भी बचाए। अरे बाप रे, हिंट पे हिंट दिए जा रही हैं, लेकिन ये गधेड़ा समझेगा नहीं। इसके बाद प्रिंसेस सेका का हाथ पकड़कर एक तरफ लेकर जाती है, लेकिन उन दोनों को हाथ पकड़ता हुआ देख एमयू के मन में आग सी लगी हुई थी और इसीलिए वो उनसे कहती है कि तुम लोग कब तक ऐसे ही हाथ पकड़ने वाले हो। ये सुनने के बाद वो दोनों हाथ छोड़ देते हैं। आगे वो लोग देखते हैं कि एक जगह पर कोई बिल्डिंग बन रही थी। प्रिंसेस सेका का फिर से हाथ पकड़कर उसे आगे ले जाती है और कहती है कि चलो थोड़े नजदीक से देखकर आते हैं।
मगर तभी ऊपर से उनके ऊपर एक लकड़ी गिर जाती है, पर एमयू और ग्रे अपने मैजिक से उन्हें बचा लेते हैं। फिर एमयू सेका से पूछती है कि तुमने कुछ क्यों नहीं किया, जिस पर सेका कहता है कि मुझे पहले से ही पता था कि तुम दोनों इसे आसानी से संभाल लोगे। लेकिन सेका जब प्रिंसेस की तरफ देखता है तो वो काफी नाराज लग रही थी कि सेका ने उसे क्यों नहीं बचाया। इसके बाद वहां पर लोग आने लगते हैं और सब लोग उन्हें घूरने लगते हैं और इसीलिए वो लोग वहां से भाग जाते हैं। इसके बाद सेका एक गिफ्ट के तौर पर प्रिंसेस के हेयर्स को टाई कर देता है, जिससे ज्यादा लोग उन्हें ना घूरे। तो प्रिंसेस काफी खुश होती है और कहती है कि काश मेरे पास एक हैंड मिरर होता ताकि मैं देख पाती कि मैं कैसी लग रही हूँ। तो सेका अपने मैजिक से वहाँ एक मिरर बना देता है और प्रिंसेस ये देखकर काफी खुश होती है। इसके बाद शाम को ग्रे स्वॉर्ड प्रैक्टिस कर रहा था, तभी सेका उसके पास आकर कहता है कि लगता है कि तुमने प्रिंसेस का नाइट बनने का फैसला एक रीजन से लिया है, जिस पर ग्रे कहता है कि मैं अपनी एबिलिटी के लिए नहीं चुना गया, उसने खुद मुझे चुना था। वो कुछ तो प्लान कर रही है क्योंकि आखिर में वो भी एक पॉलिटिशियन ही है। तो सेका कहता है कि तुम्हें लगता है कि यह सब उसके प्लान से चल रहा है, जिस पर ग्रे कहता है कि हाँ, क्योंकि वो फ्यूचर देख सकती है। यह सुन के सेका शोक हो जाता है। तो ग्रे उसे बताता है कि उसकी मदर कोई आम लेडी नहीं थी, वो भविष्य देख सकती थी और जब उसे बेटी हुई तब उसने हीरो और डेविल किंग के बॉन्ड के बारे में भी बताया था। तो सेका उससे पूछता है कि क्या प्रिंसेस को पता है कि हीरो और डेविल किंग कौन है, जिस पर ग्रे कहता है कि ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन जिस तरह से वो एमयू से मिलना चाहती थी ये देखकर तो लगता है कि वही हीरो है और शायद तुम्हें भी ये बात पहले से ही पता थी। आगे फिर सेका पूछता है कि लेकिन तुम ये मुझे क्यों बता रहे हो, जिस पर ग्रे कहता है कि वो इसलिए क्योंकि एमयू के साथ साथ वो तुमसे भी मिलना चाहती थी और इसीलिए उसके रास्ते से दूर रहना, क्योंकि पूरे एम्पायर के फ्यूचर पर उसकी नज़र है। और फिर गाइज इसी सस्पेंस के साथ ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है।